नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम geography विषय पे बात करने वाले हैं। शेखावाटी मिशन 100। आज हमारे अति महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर होंगे geography विषय के। geography विषय छप्पन में से छप्पन, छप्पन में से छप्पन मार्क्स लाने का हम प्रयास करेंगे। तो शुरू हो जाते हैं। हमारा चैप्टर होगा खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। तो शुरू करते हैं। निम्न में से कौन सा धात्विक खनिज नहीं है? तो धातु जिसमें नहीं है वो धात्विक खनिज नहीं है, जिसमें धातु की मात्रा नहीं है वो धात्विक खनिज नहीं है। खनिज दो प्रकार के होते हैं, धात्विक और अधात्विक, ध्यान रखें। तो जिसमें धातु नहीं है वो ढूंढनी है अपन को। लोहा, तांबा, बॉक्साइट, इन सब में धातु है तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइका। निम्न में से कौन सा खनिज भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है? तो भूरा कोयला लिग्नाइट है, कोयले का एक प्रकार है लिग्नाइट, वो भूरा कोयला जाना, कोयले के नाम से जाना जाता है। निम्न में से कौन सा अधात्विक खनिज है? ऊपर हमने देखा धात्विक खनिज नहीं है, अब हम देखेंगे अधात्विक खनिज नहीं है। तो माइका, ग्रेनाइट, सॉरी ग्रेफाइट, कोयला, मैंगनीज, ये ऑप्शन दिए हुए हैं हमारे। तो मैंगनीज जो है ये अधात्विक खनिज नहीं है क्योंकि इसमें धातु की मात्रा होती है, तो मैंगनीज जो है ये अधात्विक खनिज नहीं है। ऑप्शन डी हमारा आंसर है वो आ जाएगा। धात्विक खनिज जैसे लोहा धात्विक खनिज में पाए जा आने वाले खनिज हैं, लोहा, मैंगनीज। अलोह धात्विक खनिजों में आने वाले खनिज हैं तांबा और बॉक्साइट। अधात्विक खनिज जैसे ईंधन खनिज हैं कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, माइका, अभ्रक, चूना पत्थर, डोलोमाइट, ग्रेफाइट, ये सब हैं, तो इनका ध्यान रखें। भारत में किस किस्म का कोयला सर्वाधिक पाया जाता है? नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि भारत में किस किस्म का कोयला है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। तो कोयले की चार किस्म होती हैं, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, एंथ्रेसाइट, बिटुमिन, लिग्नाइट और पिट, ये कोयले की किस्म है। तो हमें छांटना है कि भारत में कौन सा कोयला है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। तो बिटुमिन प्रकार का जो कोयला है वो भारत में सर्वाधिक पाया जाता है। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। निम्न में से किस खनिज को तरल सोना कहा जाता है? तरल सोना, तो ऑप्शन ढूंढना है हमें।
पेट्रोलियम है यानी ऑप्शन डी है वो हमारा तरल सोना कहलाता है, पेट्रोलियम को तरल सोना कहते हैं। Gas authority of India limited की स्थापना यानी गैल की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौरासी। बाबा बुदन की पहाड़ियाँ कौन से अयस्क के लिए विख्यात हैं? तो बा-, बाबा बुदन की पहाड़ियों में कौन सा अयस्क पाया जाता है, ये हमें ऑप्शन में ढूंढना है। तो लोहे के लिए प्रसिद्ध हैं बाबा बुदन की पहाड़ियाँ, लोह अयस्क के लिए। इनमें से कौन सा राज्य मैंगनीज या बॉक्साइट उत्पादन में अग्रणीय है? तो ये उड़ीसा, उड़ीसा में सबसे ज़्यादा बॉक्साइट या मैंगनीज पाया जाता है। एल्यूमिनियम धातु कौन से अयस्क से प्राप्त होती है? तो एल्यूमिनियम बॉक्साइट से प्राप्त होती है। नेक्स्ट हमारा दस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन से खनिज का उपयोग विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में किया जाता है, बिजली के तार वगैरह बनाने में किया जाता है? तो वो हमारा अभ्रक है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत का प्रथम तेल उत्पादक क्षेत्र ये हमारा असम डिगबोई में सबसे पहले तेल उत्पादन किया गया था, तो बी ऑप्शन हमारा आंसर आ जाएगा। परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना 1948 में, भारत जैसे ही 1947 में आज़ाद हुआ, 1948 में एक साल बाद परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना हुई थी, तो 1948 यानी ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। निम्न में से किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया था? तो पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये तारापुर महाराष्ट्र में पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित हुआ था, तारापुर महाराष्ट्र में है। अगर मैप में भरना भी आ जाए तो आपको ध्यान होना चाहिए। निम्न में से कौन सा ऊर्जा का अनवीकरणीय स्रोत है? तो ये हमें ढूंढना है। तो जल है, ये तो नवीकरणीय है, सौर ऊर्जा भी नवीकरणीय है, पवन ऊर्जा भी नवीकरणीय, नवीकरणीय है। तो ताप जो होगा वो हमारा आंसर आ जाएगा, ताप अनवीकरणीय स्रोत नहीं है। राजस्थान में किस स्थान पर सौर ऊर्जा शक्ति ग्रह, सॉरी, इनमें कौन सा ऊर्जा अनवीकरणीय स्रोत है? तो वो हमने ऑप्शन डी ढूंढ लिया। राजस्थान में किस स्थान पर सौर ऊर्जा शक्ति गृह स्थापित किया गया है? राजस्थान में जोधपुर मथानिया में सौर ऊर्जा शक्ति गृह लगाया गया है। भारत में तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना कब हुई? तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना सन ढूंढनी है अपन को, 1946 दे रखा है, छप्पन, छियासठ, छिहत्तर ये सब दे रखे हैं। तो 1956 में तेल आयोग की स्थापना हुई थी, ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? नवीकरणीय स्रोत तो इसमें हो जाएगा हमारा कोयला तो नवीकरणीय नहीं है, इसको दोबारा नहीं बनाया जा सकता है, सीमित मात्रा में है। पेट्रोल भी भूमिगत सीमित मात्रा में है, जो नाभिकीय ऊर्जा है ये भी सीमित मात्रा में है। जैव भार यानी डी ऑप्शन। बायोमास, बायोमास किससे बनाई जाती है या आपको कमेंट बॉक्स में देनी है। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है वो है, हाल ही में तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग ने प्राकृतिक गैस के संभावित भंडारों का पता कहाँ लगाया है? तो ये रामनाथपुरम तमिलनाडु है। भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है? तो ये झरिया। सही ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्न में से निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अब हमें सुमेलित करना है। हमारे सामने गुरु मिसानी बादाम पहाड़ी, काला हांडी, नलोर, बाल बालाघाट, ये सब दिए हुए हैं। एक तरफ उत्पादक क्षेत्र हैं, ये उत्पादक क्षेत्र हैं, फिर ये तांबा, अभ्रक, बॉक्साइट, लोहा, इनको हमें मिलाना है। तो गुरु मैसानी और बादाम की जो पहाड़ियाँ हैं ये लोहे के लिए प्रसिद्ध है, तो लोहे से मिला दिया। काला हांडी ये हमारे बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है, तो ये बॉक्साइट से मिला दिया, बॉक्साइट से मिला दिया। नलोर, नलोर अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। बालाघाट तांबे के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार का जब एग्जाम में प्रश्न आ जाए तो आप ऐसे मिलान कर लें। नेक्स्ट हमारा प्रश्न होगा, इसमें भी मिलान वाला है। मुंबई हाई किसके लिए प्रसिद्ध है? पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। रानीगंज है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? कोयले के लिए प्रसिद्ध है। मणिकरण है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? भूतापीय ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है। तो रावत भाटा परमाणु ऊर्जा, रावत भाटा राजस्थान परमाणु ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है। तो ये हमने मिलान कर लिया। खनिज से क्या तात्पर्य है? खनिज से क्या तात्पर्य? खनिजों का वर्गीकरण चित्र द्वारा प्रदर्शित कीजिए। एक निश्चित रासायनिक और भौतिक जो गुणधर्म हैं उनके साथ कार्बनिक और अकार्बनिक उत्पत्ति के जो प्राकृतिक पदार्थ हैं, खनिज हैं, प्राकृतिक जो पदार्थ होते हैं उन्हें खनिज कहते हैं। यानी भूमि से खोद के निकाले जाने वाले पदार्थों को खनिज कहते हैं। खनिज दो प्रकार के होते हैं, अब इनका हम वर्गीकरण करेंगे, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज भी फिर दो भागों में बटे हुए हैं, लोह धातु और अलोह धातु। अधात्विक भी दो भागों में बटे हुए हैं, एक तो ईंधन खनिज और एक अन्य अधात्विक खनिज। तो धात्विक खनिज देख लेते हैं, जिनमें लोह धातु पाया जाता है वो लोह धात्विक, लोहे की मात्रा पाई जाती है जैसे लोहा, मैंगनीज। और अलोह धातु में जैसे उसमें लोहे की मात्रा नहीं पाई जाती जैसे तांबा, बॉक्साइट। और ईंधन खनिज देख लेते हैं, अधात्विक खनिजों में ईंधन खनिज देख लेते हैं। कोयला है, पेट्रोल है, प्राकृतिक गैस है, ये ईंधन खनिज है। अधात्विक अन्य खनिज हो गए, वो माइका है, जैसे चूना पत्थर है, ग्रेफाइट है आदि हो गए। जैव ऊर्जा से क्या तात्पर्य है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न चल रहे हैं अपने। वह ऊर्जा जो जैविक उत्पादों जैसे कृषि अवशेष, नगरपालिका और औद्योगिक अवशिष्ट जो पदार्थ हैं उनसे प्राप्त होती है, जैव ऊर्जा कहलाती है। परंपरागत और गैर ऊर्जा स्रोतों में उदाहरण सहित अंतर स्पष्ट करना है। अब हमें परंपरागत ऊर्जा कौन से स्रोत होते हैं? वे संस, वे संसाधन जो प्राचीन काल में, प्राचीन काल से काम में लिए जा रहे हैं और वो ख़त्म भी हो सकते हैं, उन सीमित मात्रा में है, यानी प्राय ये सीमित मात्रा में होते हैं, समाप्य होते हैं, समाप्त तो हो सकते हैं। जैसे कोयला है, खनिज तेल है, प्राकृतिक गैस है, भूमिगत जो जितने भी स्रोत हैं वो सीमित मात्रा में होते हैं। अब हम पढ़ लेते हैं जो अपरंपरागत जो ऊर्जा स्रोत हैं, ये ऐसे ऊर्जा स्रोत हैं जिन्हें मानव ने आधुनिक युग में ही काम करना शुरू किया है। जैसे प्राय ये असीमित मात्रा में होते हैं और नवीकरण योग्य होते हैं, इन्हें बनाया जा सकता है। जैसे सूर्य से सौर ऊर्जा बना सकते हैं, पवन चक्कियों से पवन ऊर्जा बना सकते हैं, जल ऊर्जा से जल ऊर्जा बना सकते हैं, पानी से बांधों से जल ऊर्जा बना सकते हैं, भूतापीय ऊर्जा बना सकते हैं, जैव भार यानी वो बायोमास, ऊपर हमने देखा था बायोमास, वो बना सकते हैं। भारत में कोयला संसाधनों पे विस्तृत टिप्पणी लिखनी है अपन को। तो कोयला संसाधन, भारत में कोयला महत्वपूर्ण खनिज है जिसका जो मुख्य स्रोत है ताप विद्युत उत्पादन लोह अयस्क के प्रगलन के लिए किया जाता है। इसके लिए दो क्षेत्र महत्वपूर्ण है, एक गोडावण क्षेत्र और एक है टर्सरी निक्षेप वाला क्षेत्र। अब हम देख लेते हैं कि गोडावण कहाँ कहाँ, गोडावण कोयला क्षेत्र है वो कहाँ कहाँ पे और कौन सा कोयला यहाँ पाया जाता है। तो गोडावण जो कोयला क्षेत्र है उसमें भारत का 80 प्रतिशत भाग पाया जाता है और बिटुमिन प्रकार का कोयला पाया जाता है। इसके लिए पश्चिमी बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश है। भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोडावण कोयला है वो दामोदर घाटी। ये आपको नाम याद रखना है, कौन सी घाटी में? दामोदर घाटी में पाया जाता है। इस प्रदेश में महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र रानीगंज, झरिया, बोकारो, गिरिडीह, करणपुरा, इसके अलावा गोदावरी, महानदी और सोन घाटी क्षेत्र भी हैं। अन्य क्षेत्रों में मध्य प्रदेश, सिंगरौली, छत्तीसगढ़ में कोरबा, उड़ीसा में तलचर, रामपुर, महाराष्ट्र में चांदावर्दा, कामपटी, तेल, तेलंगाना में सिंगरौली, आंध्र प्रदेश में पांडूर आदि जो क्षेत्र हैं वो प्रसिद्ध हैं गोडावण कोयला गोडावण कोयला क्षेत्र के लिए। टर्सरी का जो कोयला क्षेत्र है ये कहाँ पाया जाता है? उत्तर पूर्व भारत का जो उत्तर पूर्व स्टेट है इनमें कोयला, टर्सरी प्रकार का कोयला पाया जाता है। तो इनमें मेघालय, चेरापूंजी और ये मकलोंग, फिर है अरुणाचल प्रदेश का नामिच, नाफ, नाफुक और माकुम, जयपुर, उत्तर असम, नजीरा, जम्मू कश्मीर में कोलघाट आदि। इसके अलावा भूरा कोयला, ऊपर हमने देखा भी था कि भूरा कोयला कौन सा कोयला कहलाता है, तो लिग्नाइट कोयले को भूरा कोयला कहते हैं। तो लिग्नाइट तमिलनाडु के तटीय भागों में, पांडिचेरी, गुजरात, जम्मू कश्मीर में और राजस्थान में भी लिग्नाइट प्रकार का ही कोयला पाया जाता है। राजस्थान में लिग्नाइट लिग्नाइट प्रकार का कोयला पाया जाता है बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर क्षेत्र में। भारत के पेट्रोलियम संसाधनों पर विस्तृत टिप्पणी लिखनी है। अपनी दुर्लभता और विविध उपयोगों के लिए पेट्रोलियम को तरल सोना कहते हैं। ये हमने ऊपर देखा कि तरल सोना किस पेट्रो किस पदार्थ को कहते हैं, तो सोना तरल सोना पेट्रोलियम को कहते हैं। कच्चा पेट्रोलियम द्रव और गैसीय अवस्था में हाइड्रोकार्बन युक्त होता है और इसकी रासायनिक जो संरचना है, रंग और विशिष्ट घनत्व में भिन्नता पाई जाती है। तो इसका उपयोग हम सबको पता है, मोटर वाहनों में, रेलवे, वायुयानों के अंदर दहन ईंधन के लिए ऊर्जा का एक अनिवार्य स्रोत है। यह उत्पाद पेट्रो रसायन उद्योग जैसे उर्वरक, कृत्रिम रबड़, कृत्रिम रेशे, दवाइयाँ, वैसलीन, स्नेहकों, मोम, साबुन तथा अन्य सौंदर्य सामग्री में इसको काम में लिया जाता है। तो पेट्रोलियम कहाँ कहाँ निकाला जाता है? असम का डिगबोई, नाहरकटिया, मोरन, गुजरात का अंकलेश्वर, ये आपको कहीं भरने भी आ सकते हैं तो आपको ध्यान होने चाहिए। अंकलेश्वर कहाँ पे है? गुजरात में है। कलोल, महसाणा, नावागांव, कोसांबा तथा लुनेज। महाराष्ट्र का मुंबई हाई जो प्रसिद्ध है पेट्रोलियम पदार्थों के लिए, और राजस्थान का बाड़मेर पेट्रोलियम पदार्थों के लिए प्रसिद्ध है, इसमें नहीं दिया है लेकिन आप ध्यान रखें। अन्य क्षेत्र जैसे कृष्णा, गोदावरी, कावेरी बेसिनों में भारत में दो प्रकार के तैल शोधन कारखाने हैं। क्षेत्र आधारित जैसे कौन सा हुआ डिगबोई तेल शोधन कारखाना है, और बाजार आधारित बारौनी तेल क्षेत्र है वो कारखाना प्रसिद्ध है। तो लोह अयस्क का पढ़ेंगे अब हम। लोह अयस्क पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। भारत में लोह अयस्क के प्रचुर संसाधन हैं। हमारे देश में लोह अयस्क के दो प्रमुख हैं, लोह दो प्रकार का है, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट प्रकार का खनन किया जाता है। भारत में संचित भंडार किसके ज़्यादा हैं? भारत में एशिया के विशालतम लोह अयस्क भंडार पाए जाते हैं। लोह अयस्क के कुल आरक्षित भंडार हैं उनमें पिचानवे प्रतिशत भाग उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, गोवा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ये प्रमुख उत्पादक क्षेत्र माने जाते हैं। अब उड़ीसा है, ये भारत का सबसे बड़ा लोह उत्पादक है। लोह अयस्क का जो उत्पादक राज्य है वो है उड़ीसा। यहाँ गुरु मिसानी, सुलायन पन पत बादाम की पहाड़ियाँ, जैसे ऊपर हमने मिलान किया था उसमें ये पहाड़ियाँ अपने आई थी, बादाम की पहाड़ियाँ, किरुबुरु और बोरनोई प्रमुख कारखाने, झारखंड का नोआ मंडी गुआ और छत्तीसगढ़ का बैलाडीला, रावघाट श्रेणी, डेबली, दुर्ग जिले में राजहरा श्रेणियाँ, कर्नाटक की होसपेट क्षेत्र बाबा बुदन की पहाड़ियाँ, कुद्रेमुख, महाराष्ट्र की चंद्रपुर, भंडारा, रत्नागिरी आदि में पाया जाता है। नेक्स्ट जो हमारा अट्ठाईस नंबर प्रश्न है वो है निम्नलिखित नवीकरण योग्य स्रोतों को विस्तार से समझाएँ। तो नवीकरण योग्य संसाधन जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा और जैव ऊर्जा यानी बायोमास, इनको विस्तार से समझाना है। तो सौर ऊर्जा को पहले हम बता देंगे, सौर ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है, किस प्रकार से प्राप्त होती है, कहाँ कहाँ इसके मुख्य स्रोत यहाँ उत्पादन किया जा रहा है, किन किन राज्यों में ज़्यादा उत्पादन किया जा रहा है। फिर पवन ऊर्जा के बारे में बता देंगे, फिर भूतापीय ऊर्जा के बारे में बता देंगे, फिर बायो मास के बता बा, बायो जो गैस है, बायोमास है, उसके बारे में बता देंगे। तो सौर ऊर्जा सूर्य से प्राप्त होती है, सूर्य से ऊष्मा और प्रकाश के रूप में सौर ऊर्जा प्राप्त होती है। सौर ऊर्जा का उपयोग दो विधियों से अन्य सभी नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की अपेक्षा सौर तापीय प्रौद्योगिकी अधिक लाभप्रद है। ये लागत, प्रतिस्पर्धी, पर्यावरण अनुकूल तथा निर्माण में भी आसान है। तो ये क्या है कि पर्यावरण के भी अनुकूल है, पर्यावरण को इससे किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता। सौर ऊर्जा कोयला अथवा तेल आधारित संयंत्रों से की अपेक्षा सात प्रतिशत अधिक और नाभिकीय ऊर्जा से दस प्रतिशत अधिक प्रभावी है। ये सामान्यतः हीटर, थल शुष्कों, कुकर्स आदि जैसे गुजरात और राजस्थान में सौर ऊर्जा के विकास की अधिक संभावनाएँ हैं। तो राजस्थान और गुजरात प्रमुख क्षेत्र हैं। पवन ऊर्जा ये पूर्ण रूप से प्रदूषण मुक्त और ऊर्जा का असमाप्य स्रोत है, यानी कभी समाप्त होने वाला स्रोत नहीं है, और ये प्रदूषण मुक्त भी है। सौर ऊर्जा भी प्रदूषण मुक्त है। पवन की गतिज ऊर्जा को हर हरबाइन जो मशीनें होती हैं उनके माध्यम से विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। भारत में पवन ऊर्जा के लिए गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान और कर्नाटक में अनुकूल परिस्थितियाँ हैं। भूतापीय ऊर्जा, जब पृथ्वी के गर्म गर्भ से मैग्मा निकलता है तो अत्यधिक ऊष्मा उससे निकलती है, तो उससे ये ऊर्जा बनाई जा सकती है। इस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। इसके अलावा गीज कूपों से निकलने वाली जो गर्म पानी से ताप ऊर्जा पैदा की जाती है। भारत में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में अधिकृत किया जा चुका है। जैव ऊर्जा है, बायोगैस है। तो जैव ऊर्जा उस ऊर्जा को कहा जाता है जैसे जैविक उत्पादों से प्राप्त किया जाता है, जिसमें कृषि के अवशेष आ गए, पशुओं के अवशेष आ गए, नगर पालिका, औद्योगिक अन्य अपशिष्ट शामिल है। जैव ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा, ताप ऊर्जा तथा खाना पकाने के लिए गैस में परिवर्तित किया जा सकता है। नगर पालिका कचरे में ऊर्जा के बदलने वाली ऐसी ही एक परियोजना नई दिल्ली के ओखला में स्थित है। नई दिल्ली के ओखला में इसे लगाया गया है। ये हमने geography के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किया है। चैनल पे नए हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें, अभ्यास करें, तैयारी करें।